हरे कृष्णा। भगवद गीता अध्ययन माला कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवद गीता केवल किसी एक धर्म समुदाय के लिए नहीं, अपितु समस्त मानव जाति को लाभान्वित करने वाला शास्त्र है। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण द्वारा उनके शिष्य एवं प्रिय मित्र अर्जुन को दिए गए इस ज्ञान से उनके सभी संशय दूर हुए, उसी प्रकार हम भी भगवद गीता का अध्ययन करके एवं उसकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतार कर अपना जीवन सफल बना सकते हैं। आइए श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के साथ अध्ययन करें भगवद गीता का। हमारे प्रवक्ता श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी ने पुणे विश्वविद्यालय के सिंहगढ़ कॉलेज से सन 2005 में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की एवं जानी मानी सॉफ्टवेयर कंपनीज जैसे ओरेकल व टाइटन टेक्नोलॉजीज़ में भी वे कार्य कर चुके हैं। वर्तमान में प्रभु जी भारतवर्ष के अनेक बड़े राज्यों में भगवद गीता का प्रचार कर रहे हैं एवं युवाओं हेतु सेमिनार भी लेते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं भगवद गीता अध्ययन माला श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो आप सबका स्वागत है भगवद गीता अध्ययन माला श्रृंखला में। और हम लोग अभी आज पढ़ेंगे अध्याय 2 श्लोक क्रमांक 2। अब भगवान जो हैं अभी तक एक रूप से शांत थे, परंतु अपने शिष्य का अवस्था देख के अब वो कुछ अपना भाव भी व्यक्त करेंगे। आइए पढ़ते हैं अध्याय 2 श्लोक क्रमांक 2। श्री भगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यमज् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम अकीर्तिकरम अर्जुन। श्री भगवान ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे? यह उस मनुष्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता हो। इससे उच्च लोक की नहीं अपितु अपयश की प्राप्ति होती है। <clears throat> तो यहाँ कृष्ण को भगवान के रूप में संबोधित किया गया है। तो कई लोगों का मानना है कि ये कृष्ण, कुछ लोगों को लगता है कृष्ण एक साधारण ग्वाल बाल था जो गाय चराता था, एक साधारण यदुकुली लड़का था, अन्य उनके भक्तों को भगवान बना दिया। कुछ लोगों को लगता है कि ये बहुत बड़ा राजनीतिज्ञ था, क्योंकि इसने जितना राजनीति किया उतना तो सभी महाभारत के कैरेक्टर्स ने मिलके नहीं किया, और इतना सटीक। कुछ लोगों को लगता था कि अरे ये मेरे कृष्ण हैं जो मेरे प्राणधन हैं, ये अपने भक्तों के लिए इतना भागते हैं और अपने भक्तों के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। हाँ, भक्तों के एकदम एक पुकार में, हाँ, भक्त भक्त सब तुमने तारे, बिना भक्ति हम ठाड़े द्वारे। हाँ, कि सब भक्तों को आपने देख लिया, मुझे भी देख लीजिए, इस भाव से कुछ कृष्ण को देखते हैं। कोई ये देखते हैं कि ये सभी छलियों में छलिया है, तो कोई ये देखते हैं कि ये सभी रसिक प्रेमियों में से सबसे उत्तम रसिक प्रेमी है। तो ये अलग-अलग दर्शन हैं और हर दर्शन के शिखर में कृष्ण मिलेंगे। तो भगवान इस शब्द का अर्थ पराशर मुनि बताते हैं। वो कहते हैं, ऐश्वर्यस्य समाग्रस्य वीर्यस्य यशस्त्रिय ज्ञान वैराग्ययोश्चापि षण्णम भाग इति गणा। वो कहते हैं कि छह गुण हैं, ये छह गुण जिसमें पाए जाएं उनको भगवान माना जाता है। छह गुण हैं। ऐश्वर्य, जो एक व्यक्ति का समृद्धि है या ऑपुलेंस है, उसको ऐश्वर्य कहा गया है। सुंदरता, बल, आ, फिर आपका नाम, विख्यात नाम होना, फिर एक होता है वैराग्य, तो ऐसे फिर आपका बल और सुंदरता और आपकी ख्याति और आपका ज्ञान, आपका धन, आपकी शक्ति, आपका जो फेम कहते हैं उसको, मतलब आपका जो नाम और प्रसिद्धि है, सुंदरता, ज्ञान और वैराग्य। तो ये छह चीजें हैं जो अगर किसी व्यक्ति में पूरे पाए जाए तो उन्हें भगवान कहते हैं। क्योंकि प्रायः व्यक्ति में अगर सुंदरता है तो वैरागी नहीं होता, अगर कोई वैरागी है तो वो धनी नहीं होता, अगर कोई धनी है तो वो उसमें उसमें बल नहीं होता, कोई बलवान है तो सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करता है। तो आप देखिएगा कि एक समय में छह के छह होना और वो भी पूर्ण रूप से, मतलब सबसे उत्तम स्थिति में होना नहीं पाया जाता, तो मनुष्यों में नहीं पाया जाता, क्योंकि भगवान जो है वो इन छह चीजों को रख सकते हैं। भगवान एक ही समय में सारे शक्ति रखते हुए वैरागी हो सकते हैं। वो कहते हैं आत्मा रामश्च मुनयो निर्ग्रंथापि उरुक्रमे, कि भगवान आत्माराम है, उनको सब होते हुए भी वो उसमें से निरागस हैं, वो उसमें से विरक्त हैं। चैतन्य महाप्रभु के रूप में जब महाकृष्ण आए तो उन्होंने संन्यास लिया, ये उनकी संन्यास अवतार समझ सकते हैं। या भगवान जब कृष्ण के रूप में जब यहाँ थे, स्वयं कृष्ण थे, तो उन्होंने जो द्वारका बसाई थी उसमें सोलह हजार एक सौ आठ रानियाँ थीं और सभी रानियों के साथ एक महल था। सोचिए, आज भी कुछ ज्योग्राफी चैनल्स और जो हिस्ट्री का रिसर्च करते हैं उनको पता चला है कि जो इन भारत में द्वारका है गुजरात में, तो उसके और अंदर आप जाएंगे समुद्र में तो द्वारका शहर आज भी जो है पानी के अंदर पाई जाती है। तो इससे पता चल जाता है कि भगवान ने जो बनाया था वो सच था, वो था वहाँ पे। और भगवान ऐसे हैं कि जनरली आदमी एक एक स्त्री को खुश कर दे तो उसका जीवन उद्धार हो जाएगा, लेकिन यहाँ भगवान सोलह हजार एक सौ आठ रानियों को एक साथ उनके साथ रहते थे और एक साथ आदान प्रदान करते थे, और सभी रानियों को लगता था कि कृष्ण मेरे साथ हैं। तो भगवान ही ये कर सकते हैं। कोई साधारण मनुष्य, कभी कभी मुझे एक व्यक्ति बोल रहा था कि ये, आप ये क्यों कहते हैं कि हम लोग गर्लफ्रेंड क्यों ना रखें, जब स्वयं भगवान कृष्ण ने इतने गर्लफ्रेंड रखे थे तो हम भी रखेंगे। तो मैंने बोला कृष्ण ने गोवर्धन उठाया था उससे पहले, तो तुम भी उठा लो, तो गोवर्धन उठा लो, अपना सामर्थ्य दिखाओ, अपना बल दिखाओ और फिर अपना अधिकार का बात करो। तो यहाँ पे जानना बहुत जरूरी है कि भगवान जो शब्द का इस्तेमाल हुआ है वो इसलिए हुआ है कि भगवान कृष्ण स्वयं भगवान है। व्यासदेव जी कहते हैं एते चांश कला पुंस, एते चांश कला पुंस कृष्णस्तु भगवान स्वयं इंद्रारि व्याकुलम लोकम मृणयन्ति युगे युगे। वो कहते हैं कि यही कृष्ण भगवान है स्वयं। जैसे कभी कभी आप लोग देखते हैं दीप, बहुत सारे कैंडल या मोमबत्ती लगे हैं और उसमें से एक मोमबत्ती ने सब मोमबत्ती को लगा के वहीं रख दिया गया, तो कैसे होगा पता नहीं चलेगा पहला मोमबत्ती कौन है, जिसने लगा उसको मालूम है। तो वैसे कृष्ण पहले अवतारी हैं और बाकी सब अवतार हैं। इसलिए जब आप दशावतार स्तोत्र पढ़िएगा तो उसमें कृष्ण अवतार का नाम नहीं आता, बलराम जी का नाम आता है। हलधर रूपा जय जगदीश हरे, तो भगवान कृष्ण जो है वे अवतारी हैं, ये सभी अवतारों के स्रोत हैं। और सभी जो बाकी अवतार हैं, शिव, विष्णु, ये जो रूप भी हैं, इनमें भी जो गुण पाए जाते हैं वो भगवान कृष्ण में चौंसठ कला पाए जाते हैं, विष्णु में साठ, शिव जी में पचपन, ब्रह्मा जी में पचास के आसपास। तो इससे पता चलता है कि वो पूर्ण पूर्णतया जो कृष्ण कर सकते हैं वो विष्णु भी कुछ चीज़ें नहीं प्रकट करते विष्णु के रूप में, जैसे वेणु माधुरी, लीला माधुरी, रूप माधुरी, तो गुण माधुरी, तो ये माधुरी जो है वो प्रकट नहीं करते इस अवतार में विष्णु के रूप में, क्योंकि विष्णु ऐसे हैं जैसे जज होते हैं ना घर पे, वो घर पे पिता होते हैं और बाहर कोर्ट में जज होते हैं। वही बच्चा जो खेल रहा है वो अगर कोर्ट में आए तो उसे न्याय किया जाएगा। तो यहाँ पे वो व्यक्ति वही है, रोल अलग है। वैसे कृष्ण स्वयं है, विष्णु है, और विष्णु स्वयं कृष्ण है, लेकिन जब वो विष्णु का रोल ले लेते हैं तो वो चार कला, चार जो गुण है वो ज़्यादा प्रकट नहीं करते। तो यह यहाँ पे व्यासदेव भी इस चीज़ की पुष्टि करते हैं। बाद में जाके स्वयं अर्जुन भी बोलने वाले हैं, परब्रह्म परम धाम पवित्रम परमं भवान पुरुषम शाश्वतम दिव्यम आदिदेवम अजम विभुम आहुस्त्वां ऋषयः सर्वे देवर्षिर्नारदस्तथा। हाँ, वो कहते हैं कि सारे जो ऋषि मुनि हैं ये भी आपको भगवान मानते हैं, तो मैं कौन हूँ? तो यहाँ इसलिए जो लिखा गया है व्यासदेव जी ने, उन्होंने कहा, संजय ने भी कहा, श्री भगवान उवाच। ये कितना सौभाग्यशाली है, ये धृतराष्ट्र भी सौभाग्यशाली है कि सुनने वाला है गीता, लेकिन वो अभी भी इतना मोह में आसक्त है कि वो अभी भी यही सोच रहा है कि नहीं नहीं मेरे बेटों का क्या होगा, एक अंध आसक्ति के कारण। तो यहाँ पे समझना जरूरी है कि भगवान जो हैं इनको प्राप्त करने के जो पद्धति है ये सहज जरूर है, परंतु इसको करने की इच्छा भी होनी चाहिए। धृतराष्ट्र ने इच्छा नहीं की, बस वहीं वो समस्या हो गया, वरना रण रणभूमि में तो दुर्योधन भी उभा खड़ा था, वो देख के समझ जाता है कि यार ये तो बहुत दिव्य ज्ञान दे रहे हैं, थोड़ा मैं भी ले लूं। अर्जुन का अगर द्वेष ही करते हो, सारा प्रॉपर्टी लेना चाहते हो, तो ओरिजिनल प्रॉपर्टी तो ये है, ये जो ज्ञान कृष्ण दे रहे हैं ये सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है, ये ले लेता तो उसको हस्तिनापुर तो हस्तिनापुर सब कुछ मिल जाता, लेकिन वो अहंकार के कारण नहीं सुन पाया। एक बार हमारे स्वामी प्रभुपाद जी जब पाश्चात्य देश में गए थे, तो लंदन में गए तो कुछ रिपोर्टर आए, बोले why have you come to our country? तो बोले तुम्हारे लंदन ने, तुम्हारे इंग्लैंड ने आके भारत पे राज्य किया और सारा कोहिनूर तो लेके ही गए और बाकी जो भी है सारा धन तुम लूट के लेके चले गए, लेकिन जो असली धन था भगवद गीता का वो नहीं लूटे, तो वो मैं आपको देने आया हूँ। <laughs> प्रभुपाद जी बड़े मार्मिक तरीके से बताते थे कि कैसे आपने सब तो लूट लिया लेकिन जो असली चीज़ है वो नहीं लूटा, इसलिए आज आप जो है ऐसे ऐसे जगह पे रह रहे हो जहाँ सूरज तक नहीं उग रहा है, और सूर्य नहीं उगने का कारण है वो पाप पाप भूमि मानी जाती है जहाँ सूरज ना उगे, तो आप ऐसे भूमि में रह रहे हो। तो प्रभुपाद जी बड़े दयालु होकर पाश्चात्य देश में भी जाके उन्होंने प्रचार किया। आज लंदन में भी दो टेम्पल हैं, बहुत प्रचार होता है, लाखों की संख्या में लोग जन्माष्टमी में आते हैं। तो ये तो प्रभुपाद जी की असीम कृपा है, कृष्ण की भी असीम कृपा है बद्ध जीवों में के ऊपर, जो अभी लंदन में रह रहे हैं या यूएस में रह रहे हैं, ऐसे जगह रह रहे हैं जहाँ आत्मज्ञान का मिलना असंभव जैसा ही है। नामुमकिन तो नहीं कहेंगे क्योंकि, लेकिन असंभव है, बहुत मुश्किल है मिलना। तो अब प्रभुपाद जी तात्पर्य में एक बहुत अच्छा चीज़ बताते हैं जो हमें भागवत से समझ में आता है, वो ये है कि भगवान भी जो है, कई बार ये सवाल आ जाता है कि भगवान साकार है कि निराकार है। अगर वो साकार हैं तो निराकार कैसे हैं, अगर वो निराकार हैं तो साकार कैसे हैं। तो ईशोपनिषद में भी वो मंत्र आता है, उसमें कहते हैं ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णम एवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। वो कहते हैं ओम पूर्णमदः, जो ओम मतलब अ उ म, अ मतलब कृष्ण, उ मतलब राधा, म आधा मतलब म नहीं होता, वो अं स्वर होता है, तो वो भी वो जीव को माना गया है। तो कृष्ण, कृष्ण के अंतरंगा शक्ति और तटस्थ शक्ति, ये तीनों को मिला के सब हो जाता है। ओम पूर्णम अदहा, अदहा मतलब वे जो भगवान है वो कैसे हैं? <clears throat> पूर्ण है। पूर्णम इदम, ये जो दिख रहा है आपको संसार, ये भी पूर्ण है। पूर्णम इदम पूर्णात् पूर्णम उदच्यते, कि पूर्ण से पूर्ण बाहर आता है, मतलब भगवान से सृष्टि बाहर आती है। पूर्णस्य पूर्णम आदाय पूर्णम एवावशिष्यते, कि पूर्ण से पूर्ण बाहर आने के बाद भी पूर्ण ही बचता है। मतलब एक से एक निकाल दीजिएगा तो भौतिक गणित में शून्य बचेगा, लेकिन आध्यात्मिक गणित में वो एक ही बचेगा। कैसे? क्योंकि भगवान ओमनी प्रेजेंट है, वो शक्तिशाली हैं, कुछ कम नहीं होता। तो यहाँ पे ओम पूर्णम अधः, भगवान पूर्ण है, इसका मतलब ये होता है कि अगर आप बोलिएगा कि भगवान सिर्फ साकार हैं और निराकार नहीं है तो वो अपूर्ण हो जाएंगे। अगर आप कहते हैं कि भगवान निराकार हैं और साकार नहीं है तो फिर अपूर्ण हो जाएंगे। तो पूर्ण का मतलब है वो साकार भी हैं और वो निराकार भी हैं। ये कैसे होता है? ये अचिंत्य भेद अभेद तत्व के तहत जाना जा सकता है। तो यहाँ पे भागवत में एक श्लोक आता है, वदन्ति तत्तत्त्वविदस्तत्त्वज्ञानमद्वयं ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। वो कहते हैं कि जो ज्ञानी जन हैं वो भगवत तत्व को तीन रूप से जानते हैं।
तीन दर्शनों से आप भगवान को समझ सकते हैं, ईश्वर को समझ सकते हैं। पहला है ब्रह्मेति। भगवान इस पूरे संसार को व्याप्त किए हैं अपने ब्रह्म ज्योति के द्वारा, अन्य शक्तियों के द्वारा। तो ये जो ब्रह्म ज्योति जो यहाँ व्याप्त है और ब्रह्मांड के इर्द गिर्द व्याप्त है, तो इसको जानने के लिए आपको ब्रह्म ज्ञानी होना पड़ेगा। तो जो ज्ञानी जन हैं या ध्यान या तप करते हैं, ध्यान करने के बाद तो वो ब्रह्म में जो ध्यान करते हैं तो उनको अंत में ब्रह्म की प्राप्ति होती है। ये निर्विशेष रूप है, मतलब इनका कोई आकार नहीं है और ये सर्वत्र व्याप है, तो ये ब्रह्म स्वरूप हो गया। जो योगी होते हैं और परमात्मा पे ध्यान करते हैं, हमारे हृदय में परमात्मा है, आठ इंच के हैं, ये इतना विध माना गया है। भागवत के दूसरे स्कंद के दूसरे अध्याय में आठवें श्लोक से बारहवें श्लोक भगवान परमात्मा किस रूप में है, क्या वस्त्र पहनते हैं, ये सब वर्णन उसमें दिया हुआ है। प्रसन्न वदन वदन रहते हैं, हमेशा देखते रहते हैं कि अब जीव क्या करेगा, परमात्मा का रोल क्या है, ये हम लोग तीसरे अध्याय के सत्ताईसवें श्लोक में देखेंगे, क्योंकि वहाँ उनका महत्वपूर्ण रोल आएगा कि करता कौन, परमात्मा करते हैं कि आप करते हैं, जीव करता है कि प्रकृति करती है, इसका अध्ययन उस उन श्लोकों में होगा। तो यहाँ पे समझना जरूरी है, जो परमात्मा का ध्यान करते हैं योगी, उनको परमात्मा का दर्शन हो जाता है, और जो भक्त हैं उन्हें भगवान का साकार रूप में दर्शन होता है। क्यों? क्योंकि वो वैसी इच्छा करते हैं। तो यहाँ पे वो प्रभुपाद जी समझाते हैं कि साक्षात्कार के तीन स्वरूप हैं, सत, चित, आनंद। सत मतलब शाश्वत, कि भगवान शाश्वत है और ये संसार क्षणिक है, क्षणभंगुर है, ये सत हो गया। चित मतलब ज्ञान, हर चीज का ज्ञान होना, उसको कहते हैं चित्त। आनंद मतलब वो अनुभूति होने के बाद एक अलग आनंद होना, तो उसको कहते हैं सच्चित आनंद। तो यहाँ पे जो यो जो ध्यानी होते हैं या जो ब्रह्म ब्रह्मवादी होते हैं, उनको सत्य का जो अनुभव है वो हो जाता है, परंतु चित्त और आनंद का अनुभव नहीं होता। इसलिए वो सिर्फ केवल ब्रह्म की उपा उनको केवल ब्रह्म दर्शन हो पाएगा, क्योंकि ब्रह्म की उपासना करते हैं तो चित्त और आनंद नहीं मिल पाता। और जो योगी हैं इन्हें सत्य और चित्त का अनुभव हो जाता है, साक्षात्कार हो जाता है, लेकिन आनंद का अनुभूति नहीं होता। क्योंकि बहुत ध्यान करके आप परमात्मा को देख भी लीजिएगा तो पसंद आए ना आए, वो आदान प्रदान करने का मन करे ना करे, इसका कोई भरोसा नहीं है। जैसे प्रभु राम को तो कई कई ने देखा, लेकिन जब कान में गलत गया तो वो छोड़ दिए। हाँ, जब चैतन्य महाप्रभु जा रहे थे तो भट्टारियों के जो प्रभाव से काल कृष्णदास जो थे वो भगवान को छोड़ दिए। तो भगवान सामने आने से कुछ नहीं होता। दुर्योधन ने भी भगवान का विराट रूप देखा था, दुर्योधन ने भी भगवान को सामने सामने देखा, लेकिन हृदय परिवर्तित नहीं हुआ क्योंकि इच्छा नहीं थी। तो योगी देख तो लेगा परंतु नहीं हुआ तो फिर वो आनंद से वंचित हो जाएगा। लेकिन जो भक्त है वो भगवान के बारे में इतना श्रवण कर चुका होता है, कहते हैं भक्ति का पहला माध्यम ही है श्रवण। श्रवणम कीर्तनम विष्णु, हाँ, स्मरणम पाद सेवनम। तो वो श्रवण पहला है। श्रवण करने से भगवान के प्रति प्रेम हो जाता है। जैसे माता रुक्मिणी को भगवान के बारे में सुन के वो इतना प्रेम में मग्न हो गई कि अपने विवाह को कैंसिल करके वो कृष्ण से विवाह करने का ठान ली। तो श्रवण से होता है। तो यहाँ पे जो भक्त हैं वो श्रवण मात्र से वो सत का भी अनुभूति होता है, चित्त का भी अनुभूति होता है और आनंद का भी अनुभूति होता है। और विग्रह, भगवान का विग्रह रूप भी उनको साक्षात दर्शन होता है। तो भगवान का जो भगवान साकार हैं और उनका उनसे जो निकलती है ब्रह्म ज्योति उसे कहते हैं ब्रह्म ज्योति। आपका चौदहवें अध्याय में सत्ताईसवां श्लोक आता है जहाँ पे वो कहते हैं ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठाहम अमृतस्याव्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्य एकांतिकस्य च। कि ये जो ब्रह्मन है ये मुझसे स्रोत होता है। ये, ये और ब्रह्म संहिता में भी ब्रह्मा जी कहते हैं यस्य प्रभा प्रभवतो जगदंड कोटि कोटिष्वशेष वसुधादि विभूति भिन्नम तद्ब्रह्म निष्कलमनन्तमशेषभूतं गोविंदमादिपुरुषं तमहं भजामि। कि यस्य प्रभा प्रभवतो जगदंड कोटि, कि आपके प्रभा से ये अनेक ब्रह्मांड जो है प्रकाशमान है। यस्य प्रभा, इसलिए आप देखिएगा जो हमारा आकाश होता है वो नीला होता है, उसका कारण है वो महाविष्णु की कांति है। महाविष्णु का जो प्रभा है वो नीला है, इसलिए आकाश नीला होता है। तो यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि भक्त होने के बाद ही ये पूरी अनुभूति हो गई। तो साक्षात्कार में भी ब्रह्मवादी, ध्यान योगी और भक्त, इनमें एक फर्क है। तो ये फर्क बना रहेगा। तो ये इसका और विवरण हम लोग अन्य श्लोकों में देखेंगे कि कैसे ये जो अनुभूति हैं ये पद पद में आती हैं। ये अनेक जन्मों का समझ लीजिए कि इच्छा करने के बाद भगवान आप धीरे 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 उस स्तर से लेके जाते हैं जहाँ हमें ये चीज़ की अनुभूति होने लगती है धीरे धीरे। पहले कोई ब्रह्मवादी बन गया तो धीरे धीरे वो फिर योगी बनने का प्रयास करेगा, फिर वो धीरे धीरे योगी से भक्त बनने का प्रयास करेगा। तो भगवान भी बराबर उसको उसे ले जाते हैं, मार्ग से ले जाते हैं।
अब यहाँ पे एक और श्लोक आता है जहाँ ब्रह्मा जी जो ब्रह्म संहिता में पहला श्लोक कहते हैं, वो कहते हैं ईश्वरः परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम। कि ईश्वर परम कृष्ण है। ये भगवान की तो जो बात आ रही है यहाँ, ये बात आ रही है कि वो ईश्वर कौन है? वो कृष्ण है। ईश्वर परम कृष्ण सच्चित आनंद विग्रह उनका आकार है। और वो कौन है? हाँ, अनादिर आदिर गोविंद। कई लोगों को लगता है कि भगवान कब पैदा हुए? ये पैदा होना और मर मृत्यु होना ये इस संसार का नियम है। और ये केवल जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि भूसे से जब कि वो बिच्छू निकलता है तो भूसे से पैदा नहीं होता, पहले भी रहता है। जैसे सूर्य रोज सुबह उगता है तो इसका मतलब नहीं आज वो पैदा हुआ, पहले ही था, वो आपकी नजर से निकल गया, नजर के सामने आ गया। तो ऐसे भगवान शाश्वत हैं। अनादिर आदिर गोविंद, जो भी आप देख रहे हो, आदि की गणित कर रहे हो, तो उससे पहले वो है। अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम। ये सर्व कारण कारणम बहुत बड़ा विषय है, इसमें हम लोग कभी बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन थोड़े मैं संक्षिप्त में आपको बता दूं कि कारणों का कारण, उदाहरण के लिए अगर आ, मैं यहाँ बैठ के कुछ कह रहा हूं तो इसका कोई कारण है, तो मैं कह, बात कर रहा हूं, ये क्रिया है और जो उसके पीछे कारण है। अब उस कारण कारण जो है वो भी एक क्रिया है, उसका एक कारण है। अगर आपको गांव के तरीके में बताया जाए तो जैसे कोई औरत कुएं में पानी ला रही है, कुएं से पानी निकाल रही है, तो पानी निकालना ये क्रिया हो गया, इसको इंग्लिश में कहते हैं कॉज एंड इफेक्ट। तो इसलिए इंग्लिश में भी इसका ट्रांसलेशन ऐसा ना, कॉज ऑफ ऑल कॉजेज, कि भगवान जो है वो हर कारणों के कारण है। तो जैसे कोई औरत पानी निकाल रही है तो वो क्रिया है, वो क्रिया का एक कारण है। क्या कारण है? तो घर पे जाना है, खाना बनाना है, कपड़े धोना है, तो पानी चाहिए, इसलिए पानी निकाल रहे हैं। अच्छा, वो पानी जो चाहिए वो क्यों चाहिए? तो पानी चाहिए ये क्रिया हो गया, और कारण क्या हो गया? क्योंकि जीवन व्यापन करना है, जीना है। अच्छा, तो जीना है ये क्रिया हो गया, ये इच्छा हो गई, इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है क्योंकि हम अभी हैं, अस्तित्व में हैं, तो करना पड़ेगा। अच्छा, हमारा अस्तित्व क्यों है? तो वो एक क्रिया हो गया, उसका कारण ढूंढिए। करते करते आप अंत में हर कारण के कारणों में पीछे पीछे जाएंगे तो अंत में आपको भगवान कृष्ण की ही अनुभूति होगी। इसलिए यहाँ भी जो ब्रह्मा जी हैं वो स्वयं कहते हैं कि ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह। ब्रह्मा जी बहुत अच्छे से कृष्ण का वर्णन करते हैं, उनके गुणगान करते हैं, कैसे वो वेणु पकड़े हैं और अपने मधुरता से सारे ब्रह्मांड को वो जीत रहे हैं। और ऐसा नहीं कि भगवान पाँच हजार साल पहले जन्म लिए, भगवान युगे युगे आते रहते हैं अलग अलग रूपों में और अपने भक्तों का उद्धार करते हैं। और ये एक ही ब्रह्मांड नहीं, ऐसे अनंत कोटि ब्रह्मांड है, अनलिमिटेड यूनिवर्सेस कह सकते हैं आप उसको, इनफाइनाइट कह सकते हैं, अनंत कह सकते हैं। हर एक में जाके भगवान लीला करते हैं। जैसे होता है ना कि आपने एक वीडियो क्लिप बना दिया, उसको एंड्रॉयड पे सब लोग देख रहे हैं, तो होता है आजकल वो Facebook में लोग डालते हैं, यूट्यूब में डालते हैं, तो सब लोग देख रहे हैं। तो रिकॉर्डिंग किया एक जगह और देख रहे हैं सब जगह। तो वैसे भगवान लीला करते हैं और सब जगह प्रदर्शित करते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जो अभी बात करने वाले हैं वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, स्वयं भगवान है। अच्छा, भगवान क्या कह रहे हैं, ध्यान से देखिए, कह रहे हैं कुतस्त्वा कश्मलमिदम, अरे कैसे व्यक्ति हो तुम कि कहां से मल तुम्हारे में आ गया, तुम तो आर्य हो, तुम जन कल्याण सोचते हो, अपना उद्धार जानते हो, तो ये क्या तुम देहात्म बुद्धि की बात कर रहे हो। कश्मलम, कहां ये मल आ गया। विषम है समुपस्थितम, हाँ, इन तुम कहाँ ये ऐसे विषयों की बात कर रहे हो जो कोई काम का नहीं है। अनार्य अजुष्टम अस्वर्ग्यम अकीर्तिम कर्म अर्जुन, इसके वजह से तुम केवल अनार्य कहलाए जाओगे और तुम्हें कोई कीर्ति की प्राप्त न होगी, न न संतुष्टि मिलेगी। तो ये तुमसे अपेक्षित नहीं था हे अर्जुन। तो आगे फिर भगवान और और उनसे अपेक्षा करेंगे जो अगले श्लोक में है, तो हम लोग उसमें आगे अगले सत्र में देखेंगे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।